हेलो एब्रीबन वेलकम को दा करंट फियर सेशन अफ गुरुकुल गुरुकुल दे इस ओनलाइन प्लाटफर्म दे थू आप पर डिसकस कर दिया डेली दे कुछ इंपोर्टेंट कारण नियुज जो कि आपने हर एक एक एक्जाम देली जरूरी हो देने चाहिए कोई स्टेट लेवल दा एक्जाम है जा फिर सेंटर लेवल दा एक्जाम हर एक एक्जाम देली करंट फेर्दी काफी तरह वेटेच रहें दिये तो उन्हों पर डेली बेसे से कवर कर दिया इसे तरह आज है 19 जैनरी तो आज रहे सेशन दे विचाप पर डिसकस करांगी 19 जैनरी दे पर्टिकुलर परस्नालिटी जैना दी डेक्थ होई होई केडी फिल्ड नू बिलॉंग कर दिया तो एदे विच आपना जो अंसर होईगा ओएगा ओएगा ऑप्शन बी क्योंकि चेड़े शिरी उस्तार गुलाम मुस्तफा खान ने ओ हिंदोसानी क्लासिकल म्यूजिक नू अगरम पर्टिकुलर नू पर्टिकुलर रांपूर शाष्वन घराना नू ब्लॉंग कर दे सी आपना श्री मिलया 1991 दे विच पदम बूशन मिलया 2006 पदम भिपोशन मिलया 2018 2003 देवेच उनानों संगीत नाटिक अकाडमी दे द्वारा वी अवार्ड दिता गया जड़ा की हाइस इंडियन रेकोनाइज़ेशन दा अवार्ड है किसे भी पार्डिस्पेंट्स नों दिता नान दा जो की म्यूजिक दी फिल नों बिलॉंग कर देनी नेक्स्ट कोशन है रिसेंड़ी प्राइमिनिस्टर फ्लैग्ड ओफ ए ट्रेंज टू बूस्ट कनेक्टिविटी टू दे स्टैट्यू फ्लैग ओफ किता मतलब न्यू ए ट्रेंज नू नवे जो गौजस दे ऊपर लॉंच गेता तांकि स्टैट्यू फ्यूनिटी आज जड़ी कनेक्टिविटी उसनों इन्हेंस की तरह सके सो दाट टूरिजम नों प्रमोट की तरह से के मतलब ज़ारा जाज़ा लोग उस एरिया नों विजट करन दे ली अन सो यह जो Statue of Unity है वो located है State of Gujarat, इंडिया रे विच गुजराथ स्टेट है गिया, गुजराथ रे विच केवाडिया नामदी प्लेस थे जिते नर्मदा रिवर लोकेटे है तो नर्मदा रिवर दे बैंक ते ही यह बनाया गया Statue of Unity, So Option A is the correct answer, सर्दार बल्लवाई पटेल जीदा जो Statue है, Highest Statue है वो इसते बनाया गया, Then कुछ more important fact की 17th of January 2021 नो यह जो 8 ट्रेंज ने उन्हों फ्लाइग उफ किता गया, यह जड़ी connectivity है उसनों enhance करन गया थाकि seamless, मतलब without any रुकावट उजड़ी connectivity है उबनायी जा सके, Next इते लग लग जड़े railway tracks ने जिमेंगी दबोई चंडोड ट्रैक हो गया, चंडोड के वाडिया, then परताप नगड के वाडिया तो कुछ रेल्वे गॉजज ने जना नो बनाया गया, कि वाडिया स्टेशन जड़ाए इंडिया दा फर्स्ट रेल्वे स्टेशन है जड़ा green building certification देना रेटेड है, मतलब इस स्टेशन नो green building certification मिली होई है, इसदा की मतलब होंदा है कि इस स्टेशन नों बनाऊंते जो भी जो भी चीजां जी यूज किते हैं याने उना लेचा कोई भी आपने इंवर्मेंट नो कोई नुकसान नहीं पहुंचा रहे है तो यह कुछ इंपरेंट फैक्ट्स होगे नेक्स्ट कुश्चन देख दिया हू प्रारम स्टार्टप इंडिया इंटर्नेशनल समेट 2021 तो इंडिया दीख इंटर्नेशनल समीट हुई है जिएज दा नाम है प्रारम इसदा इनल्गरेशन किक्स ने किता प्यूश गोल उनने इनागरेट किता और इक संसा ने किता सी इनागरेट किता प्यूश गोल जड़े की आपने रेलवे मिनिस्टर है कि ने प्रारम स्टार्टप इंडिया इंटरनेशनल समिट इन नियू डेली इन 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 सारी कंट्रीज ने पाटिस्पेट की तो ऑगनाइज के सीपार्टमेंट ने कराया डिपार्टमेंट ओफ प्रोमोशन आफ इंडस्ट्री और इंटर्नल ट्रेड थे जनूआफ कॉमर्स लिक्स दोनों ने मिलकीन अगनाइज करवाया तो क्यों करवाया वीज़ के प्राइम मिनिस्टर ने आनाउंस किता शिए इवेंट हो और अगनाईस करवाया जाएगा next question the country's first indigenous driverless metro car has been developed by which among the following तो country दी पहली, पहली मतलब first time इस तरह अधी activity हो रही है कि इंडिया ने खुद दी बनाई होई, indigenous बनाई होई, driverless metro car नो developed किता है तो केडी organization ने developed किता, so it was developed by BEML option ने इदा character answer हो गया, BEML जड़ी की बैंगलोरू देवेच एदे headquarter located ने तो इस organization ने इसनों बनाया इदे रिगार्डिंग जड़ी आपने लिए important questions ने, ओ ए ने कि पहली वरी, इंडिया दी खुद ही developed किती होई, एक अपाँ train car बनाई है, metro car and it driverless भी है, मतलब एरच कोई भी driver नहीं होएगा, without driver, automatic mode दे एक काम करेगी, then एक यह manufacture किते करी गई है, BEML दे, बैंगलोर कंप्लेक्स देवेच, एदी capacity जड़ी है, बाइसो अस्ती पेसेंजर्स दी है, इनागरेट किस ने किता है इसनों, आपने जड़े डिफेंस मिनिस् इनागरेट किता है, आपने इंडिया दे टेडी progressive development देवेच काफी important step है, next question है गाई तेवेच इंपोर्टन की, BEML दे टेड़े है, बैंगलोरू देवेच, एक उच इंपोर्टन देवेच, जड़े आपने लिए जरूरी ने इस question दिना आग लेटर, next question, in which Indian art form was a part of the virtual kick-off ceremony of Biden-Harris inauguration, Joe Biden चेड़े की US ते new president बने ने, चेड़े की 46th president ने, and Kamala Harris, चेड़े vice president है, and Kamala Harris क्या हो important है, because हो Indian origin दे ने, इंडिया दी एक southern जो एक state है, उत्तों दे बिलॉंग कर दे सी, so ओना दे स्वागदे लई, white house से सामने, जो एक Indian art नो बनाया गया, Indian art मितलब एक इंडिया दी state था, एक particular art है, उसनो बनाया गया, तो आपने लिए question important हो जानदा, तो ए जड़ा art सी, ए तामिल नादू state नो बिलॉंग कर दे, वो थेक रंगोली बांदी है, particular type दे, उसनो केंदेने column, तो column दा art परफॉर्म किता गया, इस जगह थे, ताकि उना नो जो, उना वेलकम किता रा सकेते, ए जड़ा column होंदा ना, उदा मतलब होंदा है, कि अगर क of column art परफॉर्म किते गे, इस जगह थे, so अपने इंडिया दे एक art है, that's why अपने लीग जरूरी हो जयान दा कि आप इंडिया दे केडी state नो बिलॉंग कर दा है, so इंडिया दी, तामिल नादू state नो बिलॉंग कर दा है, column, so column, an Indian art form of geometric patterns used as a sign of welcome, was part of virtual kick-off ceremony of the inauguration of US President, Elector Joe Biden and Vice President Kamala Harris, उना दी जड़ी welcome ceremony दे लिसनों promote किता गया, तो thousands of column जड़ी है, उनों ताइ किता गया, बनाया गया, ताकि जड़ी Indian origin दी, first women है, जो USA दे वाइस प्रेज़ेंट वने ने, उना दा welcome किता जा सकी, so column is the traditional art form of Tamil Nadu, जड़ी की India दी southern state है, काफी women ने इस नों ड्रॉ किता था कि जो भी इसनों एंटर करके होना, वो positive energy नों लेकर होना, मलब इदा मतलब ही होना, जड़ी जड़ा geometric pattern बनाया रहना, काफी जड़ा dots नों मिलांके, symbol होना, welcome दा, and also दा reminder to enter with positive energy, ताकि positive energy देना, एंटर किता रह सकी, उसे चीज़नों इंड़ी नों इंड़ी नों इंड़ी जड़ी जड़ी पूरे वर्ल्ड दी, oldest cave painting है, उसनों discover किता गया, किस country देविच, तो अपनी जड़ी ancient history है, उसे point of view तो काफी important fact है, कि वर्ल्ड देविच एंडोनेशिया देविच एक particular island ही, उस island दे अंदर hidden caves है गया ने, उनना caves देविच अंदर इस painting नों find out किता गया, so एक पेंटिंग ब्लॉंग है, पिग नों, wild pig दी, एक पेंटिंग है, life painting है, मितलग जिस तरह ने, exactly जनी size दा पिग होंद है, उसे ही size यह जड़ी पेंटिंग है, उसनों बनाया गया, so किस country देविच मिली है, मिली है, इंडोनेशिया देविच, इंडोनेशिया देविच, जकारता, option भी correct answer हो गया, so recently were the oldest cave painting मिली है, it was discovered in Indonesia, archaeologist ने discover किता है, जो annual cave painting है, इंडोनेशिया देविच, इंडोनेशिया देविच, नेर बाउट पंताली हजार पांसो एर अगो, मतलब एदे जड़े कार्बन डेटिंग होई, कार्बन डेटिंग दो पता लगया कि नेर बा पेंटिंग बनी होई है, so important चीज है, history दे point of view तो याद रखना, इंडोनेशिया दे विच मिली है, ओथो ने एक particular island विच, because Indonesia island nation ही है, काफी सारे islands नो मिला के बने होया, so ओथे ही ये पेंटिंग मिली है, dating किती कही है, किसे द्वारा, Mr. Albert, next question, name the supreme court bar association president who resigned recently, अपर रसने कि supreme court bar association दे एक president है किसी, जिनना ने रिसेंटली resign करता, ओना दा नाम किसी, so he was Mr. दुश्यंत दवे, दुश्यंत दवे ने resign किता है, supreme court bar association दो, तो supreme court bar association की हुन दी है, जड़े supreme court दे practicing lawyers है किने, मुदल जड़े practice perform कारे ने, उनना lawyers दी, एक संस्था बनी हुन दी है, एक association बनी हुन so this question the right answer की हो गया, option B, supreme court bar association president दुश्यंत दवे, resigned from his post saying he has forfeited his right to continue, वनलों वने आदा right to continue खतम कर लिया, so यह आपा देखी लिया कि supreme court bar association की हुन दी है, एक कुछ practicing lawyers दी, एक संस्था बनी हुन दी है, इंडियन बनी हुन दी है, जिननों आपा कहने है, supreme court bar association, next question the Panna Biosphere Reserve has been included in the world network of Biosphere Reserves by which of the following organization, तो Panna Biosphere Reserve, जेडा की इंग्लूड किता गया, पूरे वल्ड दे network है, जेडा Biosphere Reserves दा, तो आपा रसन है, ओ देविच इसनों किसने इंग्लूड किता, so अगर आपा इना options देविचो देखिए, तो जो UNESCO है, UNESCO इस तरहां दे काम कर दिया, अगर किसे Biosphere Reserve जा फिर वाइलाइफ सेंश्री नो, नेशनल लेवल दी, इंटरनेशनल लेवल दी इंपोर्टेंस दा टाइटल देना हावे, तो से सुन्या होएगा, UNESCO World Heritage Sites and All, तो उसे तरह UNESCO ने ही पन्ना Biosphere Reserve नो, World Network of Biosphere Reserve से विच एंटर करवाया है, so इस question दा 1981 दे विच, मतलब पन्ना Biosphere Reserve से गाल किती जा रही है, कि 1981 दे विच एस्टाबलेश होया, and इस्टी इस लोकेटेड इन दा पन्ना and चातरपूर दिस्ट्रिक्ट्स of Madhya Pradesh, Madhya Pradesh तीया, डो डिस्ट्रिक्स ने, पन्ना ते चातरपूर, उनना दो मां दे विच लोकेटेड नेरबाट 540 स्केर किलोमेटर दा एरिया इस था, and विंदियन मांटेन रेंजे अगर तुसी सुनिया होवे, Northwestern रिजन दे दो में मांटेन रेंजे ने, अराव ली से विंदियन, तो उनना दो चाटेडी विंदियन मांटेन रेंजे उस देश लोकेटेड है, Madhya Pradesh ने नॉ अगर यमुना दी काल करें तो यमुना दी सबतों कार्ट पल्यूटेट टर्विटरी है, केन रिवर तो केन रिवर इरे विचो फ्लो कर दी है, यह वी इंपोर्टेंट है, नेक्स देडा केन बेटवा, इंड रिवर इंडरलेंकिंग परजेक्ट, आपका कुछ दिन पहला ह पन्ना वाला एरिया फेमस है, पन्ना डाइमंड माइनिंग दिली, तो बहुत जारा सारे काफी इंपोर्टेंट कोशन्स होगे, इस टॉपिक दिनार लेटर जड़िया पा सारे कवर कर लिया, इंडियन आर्मी तो इंडियन आर्मी ने रिसेंटली इंडियन एक 9mm मशीन पिस्टल डिवल्प किती है, पर इस ना किस ओगनाइजेशन दिनाल मिलके डिवल्प किती है, इस मशीन पिस्टल दी बहुत जाड़ा इंपोर्टेंस है, बिकॉस इसी जो वेट है, 2kg तो भी काट है, प्लस इनी कॉस्ट बहुत काट है, निर बॉट 50,000 दे विच त्यार होगी, मगर आपा इंपोर्ट करिये ता, इनी कॉस्ट काफे जाना पेंदी है, पर इंडिया ने डिया डियो देनाल मिलके इसनों बनाया, डिया डियो जडि अपनी डिफैंस रिसर्च ते डिवल्प्मेंट और्गनेजेशन है, दोनों ने मिलके इसनों डिवल्प किता है, so option A is the correct answer, इंडिया फर्स्ट आवर, इंडिजीनियस, 9mm मशीन पिस्टल, हाज विन इनका इंडिया आर्मी देन्वाइबागा मओ, मुझे अउनला मिलके इसनों बनाया, so यह मशीन पिस्टल ने मिलके इसनों बनाया, so यह मशीन पिस्टल प्रेमेर ली सेल्फ लोड़िंग है, मतलब ऩृ जाण दिया ऑटोमाटिक, फुली ऑटोमाटिक है, then यह तनानाम सेल्फ रिस्पेक्टिंग ते हार्ड वक जेड़ा अपनी इंडियन आर्मी नो ही दिनोट कर दे मशीन पिस्टल है देन टू के जितो भी काटे दा वेट हैगा 33 राउंड दी कैपस्टी है एरी कोस्ट जेड़ी 50,000 तक है that's why आप काफी इंडियन आर्मी देविच ओना पासपोट इंडेक्स रिलीज किता गया 2021 था उस इंडेक्स से अकॉर्डिंग केड़ी कंट्री ने टॉप किता है तो अगर आप बेसिक जी इंफॉर्मेशन दी कल करिये ते हैंली पार्टनर्स जेड़ा पासपोट इंडेक्स होड़ा मतलब कियों थै कि अगर किसे कंट्री अपनी पासपोट से नाल बाद तो बाद कंट्रीज नो विजा फ्री विजट कर सकते हैं मतलब इस इंडेक्स नो डॉप किता जपान ने तो जपान दी अगर किसे परसंद को ले पासपोट है जपान था ता ओं यह बॉट एक सो एकानमें कंट्रीज नो विदाओट एनी व वाल्यू होगी सो इस इंडेक्स से चंट्रीज नो रैंकिंग देती गई है उनदी जो वीजा फ्री विजर्ट थे अकॉर्डिंग सब तो टॉप नंबर ते आया जपान सेकिंड प्लेस थे है सिंगापोर सिंगापोर दे सिंगापोर ते से इस इसंगापोर दे इन ओन्वान एनी वीजा इंडिया दर रैंक है ने विचाया 85 जड़ा की काफी पिछे हैं लब इंडिया बहुत पिछे हैं इंडिया दर रैंक 2020 दे फिछ थोड़ा ठीक सी तरह सकते थर्ड किया है साउथ को रिया एंड जर्मनी चेड़े सिटेजन साफ देट पासपोर्ट दे नाल एक सो 189 कंट्रीज ट्रैवल कर सकते हैं वीजा फ्री तो पहला हमेशा यू यू कंट्रीज मितलब यूर्पेन यूनिन दे कंट्रीज दे यूके एंड यूएस टॉ इस वारी इसनों टॉप मेंली किस ने किता इडिया एशिया पैसिफिक कंट्रीज हो गी है अगर वर्स्ट दीगाल करिए सब तो पिछे रैंक के दे आए ने ओ है सीरिया इराक अफगानिस्तान उस वार पाकिस्तान आपने तो पिछे रैंक की ना 107 एंड जड़ा निपाल रैंक है का 104 इंडिया दे रैंक लास्ट यर मतलब 2020 देज किना सी 84th 2019 देज किना सी 82nd मतलब अपां जेवें जेवें साल वाद रहा है अपना रैंक उम्में में कटदा जा रहा है तो एक कुछ इंपोर्टन इंफोर्मेशन है है ले पास्पोर्ट इंडेक्स थी नेक्स कोशन who has become the first President of the USA in history to be impeached by the House of Representatives तर्म म्हिंट्रों से बंधूस्ट प्रेजिए आपटरुम्टीं में ना रिखम् में में लिख द्फ क्रों से गिए कर एगा जोब मिला। टर्म स्टार्ट होई ता सब्तों पहला उननों इंपीच किता गया इंपीचमेंट दी परसेश शुरू होई 2019 देज उस्तों वाद 2021 देविच रीसेंटली जरो छे जनवरी नू उनना दे द्वारा पड़काये होई मौव दे द्वारा काफी जादा मतलब हड़कम मचाया गया यूएसे रेड़े वाउट वाइट हाउस या प्रेजिडेंट हाउस से सामने ता उस वादे एक्शन ले आ गया उथने थौट इस द्वारा कि कोई परसन पूरे वर्ड दी लार्चस्ट डेमोक्रेसी नू इनना नुकसान पहुंचा रहा ओधी जिदा नाम है ट्विटर थे फेस्बुक उन्ना ने डॉनल ट्रम्ट दे अकाउंट नू बैन करता तो किन्नी जादा मतलब शर्म वाली गल है कि एक प्रेजिडेंट होंदे ना थे एदा ने एक्टिविडेस परफॉर्म हो रही है याने डॉनल ट्रम्प दे द्वरा बट डॉन्ट वरी होनो चले ही जानगे कल नमें प्रेजिडेंट अपॉंट हो जानगे जो बाइडेंट जेडेंगे काफी सेंसिवल परसन नी सो कुछ होर इंपॉर्टन फैक्टर्स की इंपीच्मेंट दे रीजन्स की हुंदे ने मतलब युएसे ते इंडिया दे कंपारेजन करें ता युएसे ते विच ओंपीच क्या हों कारते ने अगर कोई प्रेजिडेंट हा ओ उतना ब्राइबरी लेंदा है जा फिर ओना जड किस तरह दा कंस्ट्रोशन दे विच ओच दी कोई वी जान करी निया है किस तरह दी वाइवलेशन दे करके प्रेजिडेंट नो इंपीच किता रा सकता था इस तो पहला अगर आपका अल करिए युएसे तरह उन तक तीसरे प्राइम तरह प्रेजिडेंट ने डॉनल्ड ट् किता गया सेनेट दे द्वारा मतलब इंपीचमेंट परसेस स्टार्ट हो या बट कोई वी युएसे तरह प्रेजिडेंट हुन तक इंपीच नहीं होया सेकेंड किस नो किता गया सी 1998 दे विच बिल क्लेंट थर्ड जो डॉनल्ड ट्रंप ने 2019 दे विच एंड फॉर्थ जाए सब्सक्राइब किसे भी हाउस युच स्टार्ट किता जा सक रहा है इंडिया दे विच प्रेजिडेंट दे ही इंपीचमेंट हुन दिय है होर किसे दे लहीं इंपीचमेंट शब्द परयोग नहीं किता रहा है नहीं था नेक्स्ट कोईशन अक्वार्डिंग टु युचा आए बाकी व्ड्स जादा है वर्ण एंडिया दे बहुत जादा लोग बाहर होर कंट्रीज जाके रहन देने इस रिपोर नो भी इंडिया ने ही टॉप किता है रडिकी उनाइटर ने प्रिसेंट किती सी, इंडिया डाइस्पोरा पूरे व्ड्स जा रहा है इंडि इंडिया दे लोक सब तो ज़रा vibrant ने सब तो ज़रा डाइनमेग ने लग-लग area दे विच वर्ड दे विच एंड रिपोर्ट इंटर्न इंटर्नाशनल migration 2020 highlights इदा नाम किसी रिपोर्ट दा international migration 2020 highlights इदे विच की क्या गया कि निर्बॉट 18 मिलियन जड़े persons ने इंडिया दे विच वह बाहर कंट्रीज च रहने ने, मतलब इंडिया दे 18 मिलियन पीपल अलग अलग कंट्रीज दे विच राके सिट्वेश चड़ने, कला एक कंट्री दे विच नी बट अलग अलग पूरे वर्ड पूरे गलोब ची फैले मतलब कोई कंट्री नी चड़ी हार एक जगाते जाके रहान लाग चंदे ने आपने जड़े सब्सक्राइब लोग रहें दे ने यूए इच मतलब यूनाइटेड अरे एमिरेट्स सेकिंड नमबर ते यूए से विच टू पांट सेवन मिलियन और थर्ड नमबर साओधी अ इंडिया तो बां सब्सक्राइब नमबर ते काट्री पांट्री पांटरी सेएं वह वह आधें मैक्सिको पर रस्या साइब साथ है आपकशन फॉर ते ची इंफोर्मेशन है टी तो अब सरिजचिंत हा आपकश्रा प्रीवेडे थे इसकास करे साइसी neuen स्वामे पवेका नान जिए एक famous speech सी जड़ी उनाने दिती सी जो काफी famous होई तो I think so by mistake में था नो उस दा answer किया सी कि स्वामी वेकानन जिए स्पीच जिए सेंट फ्रांसिस्को देविच रिती इसी बटो रिती के सी शिकागो देच तो करेक्ट कार ले ना इस स्पीच रिती हो रहने 11 सेप्टेंबर 1893 शिकागो दे एक आर्ट इंसिटूट देच ए स्पीच रिती के सी और इननी जड़ा famous होई क आज दे हजे वी illuminate कार देनी तो काफी important है कि स्टिल ओना दे स्पीच दे टेड़े वर्ट्स ने ओ उत्थों दे शिकागो दे आर्ट इंसिटूट दियां स्टेवर्स से इल्यूमिनेट का रहे ने सो किन्ने प्राइड वाली काल है इंडिया देली सो ए थोड़ा एक कोस्ट जो मैं पहला शायद रॉंगली इंटर्पेट कर रहा बट नाओ आम करेक्टिंग माइ मिस्टेक सो एक उच टॉपिक्स आपने डिसक्स होगे आज दी न्यूस दे लास्ट टॉपिक डिसक्स कर दिया अपना नैशनल पार्क दा सो आज आपा बिहार दे नेशनल पार्क से ड नेक्स्ट ओन वाले वीडियो से विछ आप बाकी स्टेट्स नो भी कवर करनांगे तो इस तरह थोड़ा नैशनल पार्क वाला स्टैक टॉपिक भी त्यार हो जाएगा इस दी एंड अफ दी वीडियो तो आज दी वीडियो ते सारे कोशन्स नो चंगी तरह देख लेना और इस बागा अगर कोई नाम दी एब तो सी प्ले स्टो स 되고story कर सक तहह जोगे अगर अगर कोई ठोलना थी आप तुसी प्ले स्टोर कर सकटाई ओon अगर कोई होर इंक्वाइर हुए तन यू can contact to this number and if you like the video then click like button subscribe the channel and share the video bye bye take care